नमस्कार, आप देख रहे हैं nation news, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। तो वहीं जमुई के चकाई से निर्दलीय विधायक सुमित कुमार सिंह को मंत्री पद में जगह मिलने पर जिले के लोग काफी खुश हैं। एक ओर जहां वो मंत्री पद का शपथ लिए, तो वहीं दूसरी ओर उनके क्षेत्र में कार्यकर्ता पटाखे छोड़कर खुशी जाहिर कर रहे हैं। आपको बता दें कि सुमित सिंह निर्दलीय उम्मीदवार हैं, लेकिन वो JDU की तरफ से मंत्री बनाए गए हैं।
ये कहीं ना कहीं पूरे जमुई जिला वासियों के लिए हर्ष की बात है कि एक युवा नायक जो कहे जाते हैं हमारे सुमित सिंह जी, उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। उनके संघर्ष को मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि कहते हैं संघर्ष बहुत बड़ी चीज़ होती है। वो धैर्य रख करके पूरे निष्ठावान के साथ अपने जनता के बीच में जा करके उस चुनाव को लड़े, जनता का विश्वास को जीता और आज उन्हें।
तो इस पर विस्तृत जानकारी के लिए हमारे साथ जमुई से हर्ष हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं। हर्ष, निर्दलीय विधायक और बिहार विधानसभा चुनाव में जीत, उसके बाद अब मंत्री बन जाना और वहां पर क्षेत्रवासियों के लिए खुशी की जो है वो लहर भी देखने को मिल रही है। हम देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से, हम अपने दर्शकों को भी दिखा रहे हैं क्या कुछ वहां पर किस तरह जो सुमित सिंह हैं उनके जो भी जो, जो उनके चाहने वाले हैं, जो भी उनके समर्थक हैं, वो किस तरह खुशियां मना रहे हैं। हर्ष।
जी बिल्कुल ऋतिक, देखिए पिछली बार 2010 में उन्होंने सुमित सिंह जो कि चकाई विधायक चकाई विधायक का निर्दलीय उम्मीदवार है, वो झारखंड मुक्ति मोर्चा से जीते हुए थे, लेकिन इस बार वे निर्दलीय चुनाव जीतकर उन्होंने ऐतिहासिक जीत का परचम भी लहराया और कहीं ना कहीं उनका नीतीश कैबिनेट में मंत्रिमंडल विस्तार में उनका नाम आ जाना ये पूरी जमुई वासियों के लिए हर्षोल्लास का माहौल पैदा करने वाली बात है।
जी
और जैसे ही मंत्रिमंडल विस्तार की खबर जमुई वासियों में आई तो पूरे जमुई के चारों विधानसभा सीटों पर, हालांकि वो चकाई के निर्दलीय विधायक है, लेकिन पूरे जमुई वासियों में एक तरह से खुशी का माहौल दौड़ पड़ा।
जी
आतिशबाजियों और अबीर के साथ लोगों ने अपने हर्षोल्लास को व्यक्त किया है। जी।
जी, तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया हर्ष आपका। तो सुमित कुमार सिंह को, जो कि निर्दलीय विधायक हैं, उन्हें इस बार नीतीश कैबिनेट में जगह दी गई है, वो भी मंत्री बने हैं और JDU की तरफ से इस बार सुमित कुमार सिंह को मंत्री बनाया गया है। बुलेटिन में बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, बने रहिए nation news के साथ। धन्यवाद।